ओके दोस्तों, सो आज हम क्या डिस्कस करेंगे? लास्ट टाइम प्रीवियस सेशन में हम लोगों ने बहुत ही बेसिक सी चीज़ें डिस्कस करी हैं कि कॉलेज में एंट्री कैसे होती है, in the in the sense कि एक ट्वेल्थ का स्टूडेंट जब इंजीनियरिंग कॉलेज में एंट्री करता है तो अपनी स्ट्रीम किस बेस पे चूज़ करता है और उसकी वजह से ओवरऑल क्या इश्यूज आते हैं from the college management point of view. तो आज का जो टॉपिक है, आज का टॉपिक थोड़ा सा एडवांस है, इन द सेंस नाउ आज हम ये डिस्कस करेंगे कि आपको बीटेक करनी चाहिए, M.Tech करनी चाहिए, पीएचडी करनी चाहिए, नहीं करनी चाहिए। अब बेसिकली आप करना क्या चाहते हैं और इंडस्ट्री क्या चाहती है, और ये भी ये पूरा कॉन्सेप्ट जो है at least when it comes to BTech, MTech, PhD, ये कहाँ से आया है, कैसे आया है और इंडस्ट्री की क्या डिमांड है। So let's talk about that particular part. But before that, I am Puneet, founder of VLSI Expert Private Limited, and uh, ये जो हम लोग बातें कर रहे हैं basically it is a part of a, आप कुछ कुछ भी नाम दे सकते हैं, मैंने लास्ट टाइम भी बोला था कि आप कुछ भी नाम दे सकते हैं, but in my language it is like in a virtual interaction with all of you people. So आप लोग uh, अपने सवाल भेजते रहिए, मैं उस पर आप लोगों से बात करता रहूँगा। इसी तरीके से जो मैं इंटरेक्ट करता हूँ, जो मेरे मेरे एक्सपीरियंस है, मैं आप लोगों के साथ शेयर करता रहूँगा। सो, वापस आते हैं टॉपिक की तरफ। सो, टॉपिक हमारा ये था कि हम लोगों को बीटेक, M.Tech, पीएचडी कॉन्सेप्ट कहाँ से आया, कैसे आया और कैंडिडेट्स को क्या करना चाहिए। तो मेरी बहुत सारे कैंडिडेट से बात हुई और जब मैंने कैंडिडेट से बात करी तो सो कैंडिडेट्स ने मुझसे कई बार सवाल पूछा कि क्या हमें बीटेक करनी चाहिए। हाँ, मैं इन द सेंस कि बीटेक के बाद जॉब मिल जाएगी, या फिर हमें तो ये पता है कि बीटेक के बाद हमें M.Tech करनी पड़ती है। जो अच्छी जॉब होती है, जो एमएनसीज होती हैं, वो सिर्फ और सिर्फ M.Tech पीपल को ही जॉब देते हैं। Tier one, tier two, tier three colleges का जो कॉन्सेप्ट है वो भी थोड़ा सा हम लोग डिस्कस करेंगे कि जॉब के पर्सपेक्टिव से और इंडस्ट्री क्या सोचती है। So let's try to understand कि ये बीटेक, M.Tech एंड जॉब का जो कॉन्सेप्ट आया वो कैसे आया। तो जैसे कि हमने अपने प्रीवियस सेशन में बात करी थी कि जो बीटेक इलेक्ट्रॉनिक्स इंडस्ट्री की मैं स्पेशली बात कर रहा हूँ, स्पेशली हम लोग vlsi इंडस्ट्री की बात कर रहे हैं, कि जब जैसे मैंने आपसे लास्ट टाइम बात करी थी कि बीटेक में जो एंट्री होती है उनकी जो क्वालिटी होती है उस पर हमेशा क्वेश्चन मार्क है, क्योंकि जितने भी क्वालिटी वाले स्टूडेंट्स होते हैं वो सी एस आई टी में चले जाते हैं, या फिर अगर एक अच्छा स्टूडेंट इलेक्ट्रॉनिक्स ब्रांच लेता भी है तो उसको वो गाइडेंस नहीं मिलती है, वो टीचिंग मेथड या एजुकेशन सिस्टम इस तरह से बोल सकते हो कि वो उस तरीके से एक अच्छा कैंडिडेट्स नहीं बन पाता, एक अच्छा कैंडिडेट नहीं बन पाता।
तो हुआ कुछ इस तरीके से कि जब इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियर्स बाहर निकले, उन्होंने इंडस्ट्री में जाना शुरू किया, तो उन्होंने इंटरव्यू देने शुरू करे, तो इंडस्ट्री ने ये फिगर आउट कर लिया, industry can figure out very easily कि whether you know the basics, fundamentals, whether you are eligible for the electronics industry, VLSI industry or not. So they uh, slowly realize कि BTech और you can say the B और द जो बैचलर्स डिग्री के बाद जो लोग आते हैं, they are not capable enough. Now उनको लोग चाहिए थे, तो what they have done, they uh, college का इंटरेक्शन होता है, there are a lot of seminars going on, so they started saying कि भाई बीटेक जो होता है इस बेसिक फंडामेंटल, हमें स्पेशलाइज्ड लोग चाहिए, तो स्पेशलाइज्ड लोगों के लिए आपको M.Tech स्टूडेंट्स हम लोगों को चाहिए। In the sense now BTech के बाद VLSI इंडस्ट्री में आपकी जॉब नहीं लगेगी, आपकी जो जॉब लगेगी वो तब लगेगी जब आप स्पेशलाइजेशन कोर्स करोगे, विच इज लाइक ना master course. When you are going to do the master course in a VLSI design, then you are now eligible for the VLSI industry and then they will hire you. So now BTech होने के बाद लोगों ने M.Tech करना स्टार्ट किया, VLSI engineering, VLSI design, VLSI embedded, तो बहुत सारी ऐसी ब्रांचेस ओपन होनी शुरू हो गई और लोगों ने मास्टर करना शुरू किया। ना अब यहाँ पे हम लोग बात करते हैं कि मास्टर डिग्री में कौन लोग आए, कौन लोग ये मास्टर डिग्री दे रहे हैं, वहाँ पे जो पढ़ाने वाले हैं वो कैसे हैं, और मास्टर डिग्री के बाद क्या होता है। सो, जब ये पैटर्न स्टार्ट हुआ, so the same engineering college they started the M.Tech. Now they started कि चलो देयर इज ए चांस कि अगर हम लोग M.Tech खोलते हैं तो lot of students will come, they will be the part of this M.Tech program, and industries anyways is saying कि भाई हम हायर uh, कर लेंगे VLSI इंडस्ट्री में, सो M.Tech हम लोग वहाँ से जॉब स्टार्ट हो जाएगी। करिकुलम डिसाइड हुआ। Now the question is who is going to teach them. Now teach करने के लिए again there should be a faculty member. So to save the cost, or you can say from the college point of view, cost cutting के point of view से what they have done, उन्होंने सेम इंफ्रास्ट्रक्चर, सेम फैकल्टी जो बीटेक को पढ़ाते थे, same faculty they appointed for the M.Tech also. Now what exactly has changed? Same faculty is going to teach the M.Tech students also, and those are those faculty जो बीटेक को नहीं पढ़ा पा रहे थे वो M.Tech को पढ़ा रहे हैं। So now you know कि प्रोडक्ट कैसा निकल के आएगा। एज ए इंजीनियर अगर हम लोग मास्टर्स कर रहे हैं तो हम लोगों को कितना आएगा। सो, जब आप मास्टर करके बाहर निकलोगे तो अगेन सेम हो जाएगा कि आपको बीटेक में भी कुछ नहीं आता था, आपने मास्टर्स एक और आपके पास डिग्री आ गई है और आपको मास्टर में भी कुछ नहीं आएगा।
PhD, so the, there are a lot of people they started कि भाई PhD कर लो तब काम हो जाएगा, but I, everyone know कि PhD is a completely, uh, different thing, uh, that is not for the industry purpose. मैं ये नहीं बोलूँगा कि PhD करने के बाद आप इंडस्ट्री में नहीं जाते हो, बट मेन गोल PhD का रिसर्च साइड पे जाने का होता है। इट्स नॉट अबाउट कि आपको, uh, जाना चाहिए as a part of, uh, industry until unless it is a very, uh, niche, uh, area, in, not the area basically is any, any R&D, uh, center is there जहाँ पे आपकी पूरी रिसर्च वगैरह के बारे में बात हो रही है। सो, हम लोग बैक टू जीरो आ गए हैं। हम लोगों ने बीटेक भी कर लिया, M.Tech भी कर लिया, और industry still is struggling to find out the right set of candidate because every, everywhere is the same thing. Change क्या आया कि देयर आर स्टूडेंट्स जो लोग बीटेक करते थे, अब जब लोग M.Tech पे जाते हैं तो M.Tech करने के लिए they, they don't prefer the same college. जैसे कि नहीं, नहीं ये college because they know very well कि वो सिस्टम में 4 साल रहे हैं, तो दे विल से कि नहीं हमें ये कॉलेज नहीं चाहिए। I am talking about the tier 3, tier 2, tier 1 ranking की। So there are a lot of people, they started, uh, preparing for the GATE exams, GATE paper crack करके, and then they shift to the tier 2 or the tier 3 engineering college. और वहां पे जाने के बाद they obviously थोड़ा better environment उनको मिलता है, and, uh, there are few candidates जो लोग इंडस्ट्री में जाते हैं। So the way the industry is surviving, industry is surviving in this particular way. But very soon industry also realized कि it doesn't matter whether it is a BTech or an M.Tech, it matters from where you have passed out. आप जहां से पास आउट होगे उसके ऊपर होगा। And that's the reason, uh, the college system, तो जितने भी अच्छे इंजीनियरिंग कॉलेजेस हैं वो they, they just see what college system we are talking about. It's a tier 3, tier 2 or the tier 1 colleges, and then they started about कि चलो ठीक है tier 1 से जाकर के हम लोग हैं। तो आप लोगों ने मार्केट में सुना होगा कि अरे VLSI इंडस्ट्री में तो tier 1 कॉलेज है, ये कंपनी tier 1 कॉलेज से ही हायर करती है, आई आई टीज में जाएगी, एन आई टीज में जाएगी, आ, तो टीयर 1 टीयर 2 में जाती है, बट टीयर 3 में वे लोग नहीं जाते हैं। एग्री, सो पहले ऐसा ही होता था। But then to fill this particular whole gap, जो एक टीयर 3 कॉलेज का इलेक्ट्रॉनिक्स का कैंडिडेट है, अगर उसे कुछ करना है, उसे हमेशा गेट देके टीयर 2 कॉलेज में एंट्री करनी है, ऐसा ज़रूरी नहीं था। तो there are few people they started और they, they see the opportunity. I would, uh, say कि उन्हें एक अपॉर्चुनिटी दिखाई थी। So there are two kind of people I am talking about. One जो अपॉर्चुनिस्ट थे, उन्होंने अपॉर्चुनिटी दिखाई दी कि चलो ठीक है ये गैप है, if as a industry person if I will go and if I will train these people as a part of a finishing school, as a part of a training institute, then we can help these kids or these students जो BTech pass out होते हैं and या M.Tech हैं, सेम उसके हैं, सेम कॉलेज के या सेम सिस्टम के हैं, तो हम लोग इनको ट्रेन करके इंडस्ट्री रेडी बना सकते हैं।
So they saw the opportunity. There is another kind of people when they were in the industry, they figure out कि हम लोगों ने कितना स्ट्रगल करके यहाँ पे आए हैं, they, they gone through the same path and now they want to pay back to the society. So they jump into this particular field कि चलो हम ट्रेनिंग लेते हैं, ट्रेनिंग कराते हैं बच्चों को, एक एजुकेट करेंगे और as a finishing school we will help them to, uh, basically enter into the industry. So जो, uh, फिनिशिंग स्कूल्स का, ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट्स का जो कॉन्सेप्ट आया, स्पेशली इन, uh, अगर हम VLSI इंडस्ट्री में बात करते हैं तो apart from the generating the money, पैसा जनरेट करने से ज़्यादा ये जो कॉन्सेप्ट आया था, ये कॉन्सेप्ट आया था to fill that particular gap. And one of the motive of VLSI expert is also the same thing, like we also want to fill this particular gap. So VLSI expert के बारे में हम लोग बाद में बात करेंगे, बट हाँ, so now you, you know the whole system कि ये जो इकोसिस्टम बना है एजुकेशन का, बीटेक, M.Tech, ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट और द फिनिशिंग स्कूल, ये क्यों सिस्टम बना है? Because when we are talking about the education system and we are, when we are talking about the industry requirement, तो इनके बीच में बहुत गैप है। एंड द गैप क्यों है, आ, मैं आपको, आप लोगों को बता ही चुका हूँ। सो इस गैप को फिल करने के लिए ये पूरा इकोसिस्टम बना हुआ है और यू कैन से कि, आ, आप लोगों को ये सब चीजें करनी पड़ती हैं। अब सवाल ये आता है कि as a, as a engineer क्या, टीयर थ्री कॉलेज के जो कैंडिडेट्स होंगे उनको जॉब मिलती है नहीं मिलती है? एंड फ्रेंकली स्पीकिंग मिलती है। आज की डेट में इफ करंट सिनेरियो हम अगर बात करते हैं, doesn't matter whether you are the M.Tech और the BTech, it doesn't matter whether you are from the tier 3, tier 2, tier 1 college, it doesn't matter from which background you are. What matters वो मैं आपको बताता हूँ कि मैटर सिर्फ इतना करता है कि आपका स्किल सेट क्या है। Now the company came, uh, to the एक सिंपल सी बॉटम लाइन उन्होंने डिसाइड कर लिया है, उन्होंने एक चीज़ें डिसाइड कर ली है कि इट डजेंट मैटर कि अगर आप आईआईटी से M.Tech करके आते हो वर्सेस आप एक टीयर 3 प्राइवेट इंजीनियरिंग कॉलेज में भी किसी, uh, uh, रिमोट, uh, एरिया में आपका इंजीनियरिंग कॉलेज है, बट आप वहाँ से आके आपके पास स्किल सेट है तो they will give you the equal opportunity, they will give you the equal opportunity. Only थोड़ा सा डिफरेंस आता है कि भाई कोई आईआईटी तक पहुँचा तो उसने जेईई का एग्जाम दिया, उसने कभी मेहनत करी है, बट आपने मेहनत, अ, करी होगी बट आप अनलकी रहे हो, लेकिन, अ, अभी लोगों को नहीं पता है कि आप कितनी मेहनत कर सकते हो। So that, that is, that is a small difference, uh, is there, and उसको इवेलुएट करना कोई बुरी बात नहीं है कि भाई आपका, आपका जो पास्ट है उसको कैसे इवेलुएट किया जाए कि आप मेहनती हो, आप, uh, बहुत मेहनत कर सकते हो, बिकॉज करना और कहने में बहुत फर्क होता है। So that's, that's the only one difference which most of the industry, most of the companies, most of the hiring manager, they usually do it, and that's the difference कि आपका टीयर 3 और टीयर 1 में डिफरेंस है। But at the end of the day VLSI industry में आज की डेट पे कोई भी एंट्री ले सकता है, कोई भी एंट्री ले सकता है अगर आपके पास राइट सेट ऑफ स्किल्स हैं, राइट स्किल सेट्स हैं तो, आपके फंडामेंटल्स स्ट्रांग हैं तो, अगर आप इंजीनियरिंग और vlsi का वो जो गैप है वो आप ऑलरेडी फिल कर चुके हैं तो। अब कैसे करेंगे, क्या-क्या गैप्स हैं, क्या-क्या चीज़ें होती हैं, वो हम लोग बाद में डिस्कस करेंगे। बट आज हम यही सेशन यहीं पे एंड करते हैं। एंड, uh, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को चीज़ें पसंद आई होंगी। लाइक, uh, लास्ट टाइम मैंने आपको बोला था कि एक, uh, all the YouTubers they usually say कि भाई बेल बटन सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। Yes, uh, all of you have to do it. <laughs> So I would say have to do it in the sense कीजिए प्लीज़, uh, अच्छा रहेगा। एंड, uh, बट, uh, इम्पॉर्टेंट थिंग है कि आज का सेशन आपको कैसा लगा प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताइए। प्लस, uh, आप मुझे थोड़ा मोटिवेट कीजिए, मुझसे सवाल पूछिए, मुझे बताइए कि ये सवाल हैं, ये these are the questions and you just want to listen from me, and, uh, I will share my experience. And, uh, like I said, uh, this virtual interaction को जितना मैं बढ़ा सकता हूँ उतना मैं बढ़ाऊंगा। Thanks a lot guys, and, uh, keep watching our channel VLSI Expert. Bye.